Hello hi friends, daily current affairs 21 April 2021 में आप सभी का स्वागत है। तो मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हैं Royal Academy21। चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है question number 1, Pegasystems has appointed whom as the senior director and head of people organisation in India. Pega system ने भारत में वरिष्ठ संगठन के प्रमुख विदेशक और प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया है? ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ऑप्शन नंबर ए है स्मृति माथारस, बी ऑप्शन है गिरीश पंडित, सी है महेजा मिश्रा, डी ऑप्शन है David Manuel. Which is the correct answer here? The correct answer is option number A, Smriti Matharas is the correct answer here. Important points की अगर हम बात करेंगे तो Pega system a US based software company, ये एक यूएस बेस्ड सॉफ्टवेयर कंपनी है जो कि large number of presence in India, India में बहुत सारे स्प्रेड आउट हो चुका है उसका। And has appointed the Smriti Matharas senior director, जो कि उसी सॉफ्टवेयर जो है वो सॉफ्टवेयर का स्मृति माथारस सीनियर डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किए गए हैं। And head of people organisation in India, और एक चीज़ स्मृति माथारस को हेड भी बनाया गया है जो कि पीपुल ऑर्गेनाइजेशन इन इंडिया है, उसी का हेड भी बन चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 2, NITI Aayog has launch a national digital repository on health and nutrition. What is the name given to his repository? NITI Aayog ने स्वास्थ्य और पोषण पर एक राष्ट्रीय डिजिटल भंडार शुरू किया है। इस भंडार को क्या नाम दिया गया है? ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ऑप्शन नंबर ए है औषधि ज्ञान, ऑप्शन नंबर बी है पोषण ज्ञान, ऑप्शन नंबर सी है फिटनेस ज्ञान, ऑप्शन नंबर डी है आरोग्य ज्ञान। Which is the correct answer here? The correct answer is option number A, sorry option number B, Poshan Gyan is the correct answer here. Important points की अगर बात करेंगे तो NITI Aayog launch a national digital repository on health and nutrition, जिसको पोषण ज्ञान कहा जाता है, जो कि 13 अप्रैल 2021 में इसे लॉन्च किया गया है। नीति आयोग के अध्यक्ष के बारे में अगर बात करेंगे तो नरेंद्र मोदी जी उसके अध्यक्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, The World Chagas Disease Day is mark annually on which date? विश्व चागास रोग दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को चिन्हित किया जाता है? ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ऑप्शन नंबर ए है 19 अप्रैल, ऑप्शन नंबर बी है 14 अप्रैल, ऑप्शन नंबर सी है 18 अप्रैल, ऑप्शन नंबर डी है 20 April. Which is the correct answer here? The correct answer is option number B, 14 April is the correct answer here. Important points यहाँ पर बन रहा है। The World Chagas Disease Day is observe, जो वर्ल्ड चागास डिजीज डे है वो 14 अप्रैल को ही मनाया जाता है, जो कि राइस पब्लिक अवेयरनेस को बढ़ावा देने के लिए है और visibility among the people about the Chagas disease also called American trypanosomiasis. America में उसको ट्रापानासोमियासिस बोल के उसको बोलते हैं और हमारे यहाँ हम उसको चागास डिजीज़ के नाम से जानते हैं। And the resource needed for the prevention, control and elimination of the disease. ये डिजीज़ को देखो, ये डिजीज़ को कम करने के लिए ही ये दिन सब मनाया जाता है, जो कि 14 अप्रैल आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4। National Titanic Remembrance Day is observe on which date? राष्ट्रीय टाइटैनिक स्मरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ऑप्शन नंबर ए है 15 अप्रैल, ऑप्शन नंबर बी है 14 अप्रैल, ऑप्शन नंबर सी है 17 अप्रैल, ऑप्शन नंबर डी है 19 April. Which is the correct answer here? The correct answer is option number A, 15 April is the correct answer here. Important points की अगर बात करेंगे यहाँ तो each year, every year on April 15 National Titanic Remembrance Day dedicated to the memory of the lives lost when the Titanic sank into the icy water of the North Atlantic Ocean. तो आप सभी को पता हुआ होगा टाइटैनिक जो डूब गया था ना, उसमें जो बहुत सारे लोगों का मौत हो गया था, उसी दिन को स्मरण करने के लिए, रिमेम्बरेंस करने के लिए ये टाइटैनिक दिवस मनाया जाता है अप्रैल 15 को। और ये कहाँ पर डूब गया था? ये नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में। ओके, और ये अप्रैल 1912 में हुआ था। 1912 में ये चीज़ हुआ था। We remember the more than 1500 people who died that day. तो मोर देन 1500 से भी ज़्यादा लोग वो जहाज़ में थे, जो कि सभी का मौत हो गया उसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5। Which of the following state gets India's first floating LNG storage and the Regasification unit. निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत की पहली फ्लोटिंग LNG storage और रिगैसिफिकेशन यूनिट मिलती है? ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ऑप्शन नंबर ए है गोवा, ऑप्शन नंबर बी है केरला, ऑप्शन नंबर सी है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन नंबर डी है Maharashtra. Which is the correct answer here? The correct answer is option number D, Maharashtra is the correct answer here. Important points है, India's first floating storage and regasification unit FSRU has arrived at H Energy Jaigarh terminal in the Ratnagiri district of Maharashtra on the west coast of India. तो ये हमारे वेस्ट कोस्ट इंडिया के में है, जो कि नाम है वो डिस्ट्रिक्ट का नाम है रत्नागिरी और स्टेट का नाम है महाराष्ट्र, उतना याद रखना है। और FSRU की फुल फॉर्म की अगर बात करें तो floating storage and regasification unit is the full form of FSRU। Next question है question number 6, which city will host the 22 Laureus World Sports Awards? कौन सा शहर 22वें लॉरियस विश्व खेल पुरस्कार की मेजबानी करेगा? ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ऑप्शन नंबर ए है रोम, ऑप्शन नंबर बी है पेरिस, ऑप्शन नंबर सी है सेवाइल, ऑप्शन नंबर डी है New York. Which is the correct answer here? The correct answer is option number C, Seville is the correct answer here. Important points की अगर बात करेंगे, the Spanish city of Seville will host the 22nd Laureus World Sports Awards in a virtual ceremony owing to the raging COVID-19 pandemic. Next question है question number 7. This is the last question of this session. Lost golden city of Luxor discovered by archaeologist in which country? खोए हुए स्वर्ण नगरी लक्सर की खोज किस देश के पुरातत्वविदों के ने की थी? ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। ऑप्शन नंबर ए है इजिप्ट, ऑप्शन नंबर बी है पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर सी है चाइना, ऑप्शन नंबर डी है Russia. Which is the correct answer here? The correct answer is option number A, Egypt is the correct answer here. Important points की अगर बात करेंगे तो lost golden city of Luxor discovered by archaeologist in Egypt, the 3400 years old royal city was built by Amenhotep III.
Abandoned by his heretic son Akhenaten and the contents stunningly preserve the remain. तो ये बहुत पुराना है, पुराना चीज़ है जो कि स्टैटिक जीके में भी ये आ सकता है, इसीलिए ये क्वेश्चन को लिया गया है। ये भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बन सकता है। Then thanks for watching this video, like comment and share, subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।